बड़ा राजनेता उद्धो जी थे, जो भगवान को भी अपना प्रामर्स देते थे ऐसा ब्यक्ति बोल रहा है इसमें, कि तुम लोग बिलकुल पूल अर्थ हो, जीवन में जो साध्य है उसको तुमने प्रात कर लिया, पूरा-पूरा प्रात कर लिया और भवत्यो लोक पूजिता, आप लोग में पूज्य हैं, क्योंकि भगवान कृष्ण में इस अध्भुत भाव द्वारा, महा भाव द्वारा, सिरकृष्ण में अपना मन अर्पित कर दिया है बराई का यही मीटर है, कौन कितना महान है, कौन कितना पुज्य है, जिसने जितना मन अपने मन को भगवान कृष्ण में लगा दिया तो गूपिया तो मनमात्र ही नहीं लगाई थी वास्तों में सिरकृष्ण में मन लगाया जाता है, कोई यह समझ कर लगाता है कि कृष्ण इस्वर है, भगवान है, उनकी भक्ति करनी चाहिए, नहीं तो नरत में गिर जाओंगा, नहराज के दूप ले जाएंगे इस तरह सिद़ करके और सात्र के अनुशासन से कुछ लुझ भजन करते हैं, वो भी स्रेष्ट है, लेकिन इससे भूद गुपनस्रेष्ट वे हैं, जो स्रीकिष्यन उसे स्वभावी क्प्रयों करते हैं, किसी भाय से नह है, किसी आकांछा से नह है, मुक्त होने के लिए न जबनमाला ने का चक्र से छुटने के लिए नहीं दोस प्रेम करते हैं और उस 있으면 भी उच्चतर वे हैं जो किसी भाव से सिरुकिस्न का भाजन पोगते हैं कृष्ञ्ड हमारा पूत्र है इस भाव से उनको भातिन क्रिष्ण हमारा स्वामी है, क्रिष्ण हमारा प्रियतम है, इस भारशती है, स्री गोपी जनों ने स्री क्रिष्ण को अपना प्रियतम समझ करके उनके साथ प्रेम किया था, ऐसा प्रेम उद्धव जिन मठुरे में यह कहीं भी नहीं देखा था, भगवान क्रिष्ण के प्रत पर्ष्ट कहते हैं कि जासा मनहा भगवती वाश्देवे इती अर्पितव इस तरह से अर्पित अधन्य है इसके बाद बताते हैं कि खृष्ण में भक्ति ही पंचन पुर्शार्थ है सबसे बड़ा पुर्शार्थ है सबसे बड़ी कमाई है दानव ब्रत तपो होम जपव स्वाध्धाय संयमा ही स्रेव भीर विंधेश्चान्य ही क्रिष्णे भक्तिर ही साध्यत्य है बेदों में शास्त्रों में मनुष्य के लिए कुछ स्रे साधन बताया गया है ऐसा करने से उसको कल्यान होगा उसे इसकी प्राप्ति होगी यह होगा जो सुभ कर्म है अच्छा फ़ल देते हैं मुक्ति देते हैं स्वर्ग देते हैं या सिद्धी देते हैं ध्वन बढ़ाते हैं भोग बढ़ता है कई साधनों से जितने भी साधन हैं अपना परलोग सुधारने के लिए तो उसमें है एक दान दान का आर्थ है विश्नों को भगवान को देना और बैस्नों को देना और इसके अत्रिक्त सभी जीवों में भगवान को देह करके जीवों का संबान करना यह दान है आपनी सुउविधा त्याग करके दूसरे जीयों का सुउविधा देना अर विसेश करके बावचनमों को जो भगवान के भक्तिवा लगे हैं उनका उत्साह बढ़ाने के लिए येदि कोई बावची नो को गुछ देता है इसको दान कहा गया है कुछ दिया जाता है तो इसको दान पहा जाता है और ब्रत नियम पालम। बेदों में लिखे गए नियमों का पालम करना इसको ब्रत करते हैं जैसे एकादसी ब्रत, एकादसी के दिन उपवास करना और अधिक साथिक भवान के नाम जपना, पूजा करना, इसको ब्रत कहा जाते ह। और तप, तप कार्थ है इंद्रियों को भोगों से लोपना है, स्वधर्म का पालन करने, स्वधर्म पालन में कस्ट होता है, परंतु उस कोस्ट को अपनी इच्छा से सहना इसको तपह कहा गया है तपस्या और हूम हूम कार्थ हवन करना अगनी में घी की आहुती देना जब एक स्रेय शाधन है दो प्रकार का हवन होता है एक अगनी में और दूसरा हवन बैसलों के मुह में किया जाता है इस शास्तर में लिखा हुआ है वैसलों के मुख में हवन किया जता है कि उनको अच्छा अच्छा बना कर खिलाया रहता है ब्राभणों के मुख में हवन किया जता है इबत लोक में भी परसिध है और बेद में भी है वैस्नमों को ब्राभणों को खिलाने से पूल्य होता है और परलोक में बहुत सुख मिलता है इस बैक्ति को इसको वपन भी कहा गया है वपन का अर्थ है बोना है जैसे लोग खेत में बीज डालते हैं तो एक बीज कई सव बीज को ले करके आता है एक ग्यहूं का पाउध है कितना ग्यहूं लेकर आता हुगा है वो तो इसकी उपर पर निभर करता है पचास अगर दाना लाता है तो पचास गुना हुआ और क्या करने से बीज वपन करने से बोने से कुछ ऐसी जगह है जहां पर कि उसको बोया जाय तो कई गुना फ़ल मिलता है उसके अगर कुछ काम ऐसे हैं अगर उसे किया जय तो कई गुना फ़ल अर्था दुक मिलता है जैसी कर निभर करने वैसा फ़ल आज नहीं तो निष्चा करता है उसका फ़ल आज नहीं मिलता है लेकिन कल तो अबस्मिले गा अगले जनमी तो उसे मिलना ही है इस जीवन में जो कोई व्यक्ति बैसनों को खिलाता है, गरीबों को खिलाता है, ब्रावनों को खिलाता है, उसे परलोक में कभी अभाव नहीं होता है, वो दूसरों को दान देते ही रहा है, जो दानी है, वे दान देते देते जीवन बिताते हैं, और जो चोर है, चोरी करते ही बित्ता है, कुछ भी नहीं जुठता है इसको, देखा गया है, भगवान राम से कोल भिलको हर रहते चित्रकुट में, यहीं हमार अपी बड़ सेवकाई, लेहिन बासम बसंचराई, दिनता सरकार, हम क्या सेवा करें आपकी, आपकी यहीं बड़ी सेवा होगी, कि हम आपका बरतन और कपड़ा नहीं चुड़ाते हैं, यहीं भारी सेवा, लेहिन बासम बसंचराई, यहीं हमार अपी बड़ सेवकाई, यहीं बहुत बड़ी सेवा है, बासन मने बरतन, बरतन और कप यही भारी सेवा हुए हम लोग के ऐसी जाती में यादत कोल भिन कहते हैं वो तो भक्ती से कह रहा है है नेकिन सचमुच के कुछ लोग बासर नहीं तो जूता तो चड़ा ही लेते हैं उनकी जनम जनम दरीद्र रहेंगे इस जीवन में भी दुख भोगेंगे और आगे जीवन में भी इसलिए ये काम वही बैश्णवों का ब्राभों का जुत्ता चुराना तो घोज नरत में जाएंगे कहां दान करना चाहिए और कहां चुराना दोने विप्रीत है तोने विप्रीत है दान दान है जेन केन विधिदीने दान करई कल्यान गोश्वामी तुल सिदा जी राम से इत्मानस में कहें है कि कल्जुग में बहुत बड़ा गुन है और ये कहीं इस सुतकर्म काम करता है जेन केन विदिदी ने दान कराई कर रहा है, जैसे भी हो कस्ट सह करके भी भारमान करके भी कोई दान देता है, तो दान उसका कल्यान कर, तो दान से क्या साध्यर होता है, हमन करने से, ब्रावनों को खिलाने से, क्या लाव होता है, क्रिष्ले भक्तिर ही साध्यर, एक मात्र उ इन सभीशुल कर्मों का, जप का, स्वाध्याय का, जप मतलब मंत्र जप, मंत्र जप का फ्ल ये है कि कृष्ण में भक्ति, और स्वाध्याय, बेद का अध्यान, बेद पढ़ना, रटना, श्लोक अगरा, इसका फ्ल के है, फ्ल है, क्रिष्ण में भक्ति ही, निश्चित, ही मने निश्चित, क्रिष्ण में भक्ति उत्वन होना, यही सब का फ्ल है, कोई दान देता है, कोई बेदाध्यान करता है, और अन्याई, अनिकार्थ है कि तिर्थ में घुमता है, तिर्थाटन, तिर्थ में भर्मन करना, सत्संग करना, तिर्थ ब्रमन और सत्संग बेदाध्यें, जप, हम्न, तपस्या और ब्रत तथादान, इनका एक मात्रफल है, क्रिष्मे भग्ति ही साध्या करना, क्रिश्मे में भक्ति उत्पन होना यही साद्वय है और यह सब साधन है इन साधनों के दोर इजप में महामंत्र को नहीं लेंगे महामंत्र का जप करना टो ऑज्वय मही महीं साद्वय है भग्वान करना है लेकिन आन्यidores मंद्र कई लग बढ़ यपते हैं अवर्ति करते हैं, जो भगवान का मंत्र नहीं है, तो मंत्र सब वेकार है, उसको जपने से न तो भक्ति मिलेगी न कोछ होगा, महा मंत्र को जपने से भक्ति उत्पन होती है, भगवान का नाम जपने से भक्ति उत्पन होती है, और भी विविधाई, स्रेयो भी, अन्य भी ज गण्यों बेदाध्यान और सयॉंग इंद्रिय निग्रह, इंद्रियों को बस्म करना, अन्य भी विधधई, अन्य हिष्च, अन्य जितने भी कन्यान दोरह शाधाना सपड़ें, ति साधनों के द्वारा एक मात्र फोल्ड है, कुष्न भाक्ति, कृष्ण में भाक्ति हुए, अगर कोई ठीक से करे तो भगवान की क्रिपाय से इन साध्धुनों से भगवान में भक्ति हो राती है, उत्पन होती है, स्री किष्ण में स्मान में भक्ति, आप लोग जैसी भक्ति नहीं, अधर जी कहते हैं, स्रमडादी अभिरुची स्री अभिरुची हो जाए, यही इन उसका फ़ल है, नहीं तो जितने फ़ल हैं, यह बेकार हैं, ब्यार्थ हैं, उको करने से कोई फैदा देए, अगर कृष्ण में भक्ति नहीं होई, तो यह करना बिलकुल समय बरबार करना है, कोई आदमी अपना साधन कर रहा है, कि हम चले बढ़ेंगे, चलेंगे, बढ़ेंगे आगे, कोई माल लिजे कार लेकर के चला है, चला है, पेट्रोल भी डाला, सब खर्च भी दिया, एक पग बढ़ेंगे ना, ऐसे कार की सवारी बेकार है, ना, एक बढ़ मैं पूछा एक ब्यक्ति से, कि बेकार का क्या मतलब होता है, तो सीधा कहा कि जिसको कार नहीं है, वो बेकार है, अमेरिका में सचमुच्क में जिसको कार नहीं है, उससे बेकार कोई नहीं है, वह बिना कार की कोई है ही नहीं, तो ब्यार्थ है, सब साधन चिटाये चला, एक बार की सथ्य घटना लोग बताते हैं, कि मत्रा के चौज़ जिलो बिश्राम घाट पर एक बार नाव पर चढ़े पुल्निमा की रात थी और रहे कि चले नावका भिहर करें और आगरा की तरफ चले कमच्कों ब्रम्हान्द घाट तक जाएं तो उस भांग पी लिये थे सब चढ़ गए नावका पर धोलक जाग ले लिये गा रहे थे और रसी जो बंधी थी उसका हूप जो लगा था खूटे में उसको खोले नावी जो भांग पीता प्रूमत थे और एक ब्यक्ति खे रहा था तो हिल रही थी नावका तो तो मस्त था और ये लोग भी ए सुच रहे कि हम चल रहे हैं नावका चल रही है और जब सबेरा हुआ तो देखते है कि विश्रान भाट पर ही है जहा से चले थे वही है तो मा तो इसने कहा किया रहे वो तो लंगर निकला नहीं है रसी निकली नहीं है तब हम पता चले कि हम लोग तो क्योली यहीं गागए ऐसे ही कुछ लोग है बहुत-बहुत सद्धन जिخावन करते हैं जहां है वहीं रख गया है कोई बैलाग नहीं कोई जञण नहीं भग्वान में भक्ति नहीं जहां थे बस नहीं रख गया है तो मुश्रिम समाज में जो साधू में अग्रसर हो जाता है, हज करके आता है तो उसको हाजी कहते है और इसके ठीक विप्रीत सब्द है पाजी तो कहें तो मक्का गए, मदिना गए, बनके आए हाजी, पहली आदत महीं गई, फिर पाजी के पाज पाजी ही रह गए तो यह सबसाधन निश्चित स्रे करते हैं, कल्याड करते हैं, लेकिन सब के बाद इजि क्रिष्ण में भक्ति नहीं हुई, तो बेकार सब है बेद पहना भी बेकार है, दान देना, तीर्थ करना, होम करना, सब जार्थ है किष्ण में भक्ति उतपन करना ही, इनका एक मत्र साद्ध एक मत्र और थै, करिष्ण में भक्ति ही साद्ध लेटे है वही कार्थ और कोई फल महीं है इस भक्ति कार्थ है स्रम राजी में रूची भगवान की कथा सुनने में रूची हो जाए तो सब ठीक है अगर रूची पैदा नहीं होई तो धर्म हसोन श्ठित हपुंसा विश्वक सेन कथा सुजा नोत पादे दिर्यदि रतिव स्रम येवा हिक्केवलब ये तो धर्म का ठिक-ठिक अनुस्थान किया जाए धर्म के सब उंख है दान ब्रब्द को हम जँग, स्वधै शन्यं किया जाए और भवाण कृष्म की कथा में रूची नहीं हुई, तो इस सारे धर्म का अनुस्थान के पुवास्त पस्या, इंद्रियस संयं, यह सब ब्यार्थ ही नहीं हैं, और नौर्थ हैं सब, ब्यार्थ तो इसको कहा जैसे माल लिजे कोई कुछ पैसा लगाया, बिजनेस किया, इसक लेकिन बिजनेस ऐसा किया कि पुण्जी भी गई, घाटा लगा तो इसको कहेंगे अनौर्थ, है ना, इस देखा जाता, अगर क्यों घाटा हो गया ठीक है, ऐसा घाटा हुआ कि जो भी था समानलप से हो गया, फायदा नहीं हुआ, लेकिन फायदा भी नहीं और उपर से मह इद भागवान की जोची नहीं हुआ, तो और सब धर्म कर्म बेकार, ब्यार्थ है, और नहीं हुआ, भगवान की जोची और रूची हो गई, तो सब ठीक है, तो कथा की रूची, कथा में रूची पैदा करने के लिए ये सब काम किये जाते हैं, इससे होता है, सुभ करवादू करता है, तो भगवान की कृता से साधू सम्झ से भगवान की कथा में रूची हो जाती है। तो जहां भगवान की कथा में रूची पैजा करना ही सबसे बड़ा खौल है, दान ब्रत आदी का, तो आप लोगों की जो भक्ति कृष्ण में है, आपका जो प्रेम है, कितनी बड़े सुभ कर्म का खौल है, इसको तो कहा ही नहीं जा सकते। आप लोग ने कोटी-कोटी जग्य कर लिया, करोर तीर्थव में अस्नान कर लिया, इस तरह से श्री कृष्ण में आपका मन लगा हुए। आपका तो मन लगा ही है भगवाली कृष्ण की भक्ति में, इसके साथ भगवत्तुक्तमस्लों के भवति भी रनुत्तमा भक्ति प्रवर्तिता दिष्ट्या मुनीना मपी दूर लभा। आपके बचनों से, पुधर जी कहते हैं गोपी जनों से, आपके बचनों से, आपकी बात सुनने से और आपका दर्शन करने से, लोगों को ऐसी शिक्षा मिली है, उसके दोरा भगवाली कृष्ण में अनुत्तमा भक्ति अउत्तर हुई है। जो कोई आपकी बात सुनेगा, जैसे गोपी गीत है, प्रणय गीत है, ब्रमर गीत है, इन सब गीतों को कोई सुनेगा, तो उसके हिरदे में अनुत्तमा, नुत्तमा जस्यासा अनुत्तमा, जिसे बढ़ करके कोई स्ष्ट नहीं है, आईसी भक्ति उत्पन होगी। तो एक प्रकार से आप लोगों ने सबसे उत्तम भक्ति का प्रवर्तन किया है, प्रचार किया है। गुपियां इतनी पवित्र हैं, इतनी पवित्र हैं कि कोई भ्यक्ति एक दिदी इनकी कथा सुने, इनका घीत सुने, तो उसके हिरदे की सारी वासनाय, कामनाय, नस्ठ हो जाती है। स्वायन सुगदेव को सामय ने कहा है, जो कोई भ्यक्ति भगवान कृष्ण के इस रास किलड़ा को धहर से सुनता है, तो उसके हिरदय का रोग काम पिकार सदा के लिए दूर हो जाती है। यह महान आचार्जों का महा भागवतों का उद्गार है। कि गुपियों ने भक्ति का प्रवर्तन किया इसका अर्थ है यह नहीं है कि उन्होंने परशायर किया। यह अर्थ है कि उनका उदारन देह करके जगत के बड़े-बड़े लोग सीखेंगे। स्वसुख वासना हीन भगवान से प्रेम, भगवान को सुख देने के लिए। तो यह अनुत्तमा भक्ति है। जिससे उत्तमा और भक्ति नहीं है वो है अनुत्तमा। सर्व स्रिष्ठा त्यारत। सबसे सर्थ भक्ती यह तक की मुनी लोग भी इससे सिखेंगें। मुनीना बती दूरलभार, सनकादी आजी जब मुनी है, इन लोगों के लिये भी ये दूरलभ भक्ति है, ये लोग भी नहीं जानते थे आज तक ऐसी भक्ति होती है, जैसी भक्ति गोपियों में है, वैसे नारज्य में भी नहीं है, बड़े-बड़े मुनियों में भी नहीं ह में कहते हैं जथा ब्रजगोपी का नाम, भक्ती का डिफिनिशन दिये हैं और भक्ती का सही बड़न किये हैं, विसुद्ध भक्ती का जब बड़न करते हैं तो वे उद्धान केते हैं जथा ब्रजगोपी का नाम, जिस तरह के ब्रजगोपियों में भक्ती थी, प्रेम ते, सा दोज ये कह रहे है कि इस संसार के जीवों का भाग्य है, उनके भागय से, मुनियों के भागय से आप लोगों का यह प्रेम भगवान कि इस में प्रपठ हुआ है, मुनियों का भागय है, हम लोगों का भागय है, सभी जीवों का भागय है, इस भक्ति का आदर्स वे देख रह तो मैं आप लोगों के सौभाग्य को नहीं कह रहा हूं, बुद्धर जी कहते हैं को कि जना से, मैं तो दुनिया के लोगों का भाग्य देख रहा हूंगे, इस तरह के भक्ति का ज्ञान ने हुआ, आपके आचरव से, बड़ा सौभाग्य है जगत की जीवों का, जो आपके भ भक्ति भाव के शिक्षा ले करें, ऐसी भक्ति करने की चेश्टा करें हैं, तो आप अपने को हीन मत समझें, दिष्ट्या पूत्रान पतिन देहान, स्वजनान भवनान इचा, हित्वा भ्लित यूयम जद कृष्णा ख्यम पूर्संपरम, फिर तुम कह रहा हैं, सौभाद्य की बात है लोगों के लिए कि आप लोगों ने भक्ति के दिखाया, इसके साथ दिखाया कि क्रिष्ण के लिए किस तरह त्याग किया जाता है, क्रिष्ण के लिए आपने अपने पुत्रों का त्याग किया है, गुपियों के कोई पुत्र नहीं थे, लेकिन इसक को बत्रन के मतलब इक कभी कि चंता नहीं किया मैं किया अगर कृष्ण के वांसरी कि ध्वनी आय प्न निकुणज से चाहे वह आधी रात हो ना चाहे साम का समाय होया, जेठ की दुपहरी हो, कुछ भी हो, सब कुछ छोड़ करके चल देती जा कभी यह परवाश नहीं किया, जैसे देह के बारे में कहो हैं कि देहन हित्वा, देह छोड़ करके, तो इसकार थे कि देह की उपेक्षा करके अर् वैसे ही सब का स्मेह चोड़ करके, और स्वरोप से उन्सका चंग त्याप करके, सवजना अपने सवजनों को, सवजन कार्थ है, पती तो सवजन है ही, अरि उन इस सवजन कार्थ है, भाई, पीता, साज, सस ocasुर, देवर, जेठ, सब को छोड़ कर, भaveना निचा, अपने भ्रावन को छोड़ कर गोपियों को ये चिंता नहीं रहती थी कि जब मैं लौटूई तो कहां रहूंगे इतना ही ध्यान रहता था कि प्रियतन बासुरी बजाकर के मुझे बुला रहे हैं बस जाना है जाना इसको एक कभी ने वरण किया है एक पद में देव कभी की रचना घटा घहराती बीजु छटा चहराती आधिरात हाहराती कोटी फीट रुणजला एक समय की बात है श्रिकृष्ण बुलाए या कभी भी बुलाते थी तो घटा घहराती एक दृष्वता रहे हैं देव कभी बादन छाया हुए थै और बहुत गर्जन हो रहा है, बिजु छटा छहरात है, बिजली की छटा विछिविच में चबकते थी, कड़कते थी, बजरपात होता थै, आधी रात हहराती, आधी रात के सवय, रात हहरा रहे थे, उसका थे सुन्य सान रजन रात, और कोटी खीट रती रुण्जला करोडो करोडो कीडे भरे थे पथ पर वो चलता हुआ रास्ता नहीं था हुकत उलुक बन कुकत फिरत फेरू और उलुक उकते थे हुँ हुँ करते थे बहुत भयावह राट थे रात में उलु कुब बोलते हैं क्युंकि रात में उनको दिखाय काई दिखाय नहां रहता है कुकत फिरत फेरु फेरु मैंने सीयार और सीयार सब हुआ हुआ करते थे भूकत तो भयर भूत गामे अली गुंजलां और कुते भूक रहे थे भूकत तो भयर भयर वाले कुता यह उब सब भूक रहे थे भूत गामे अली गुंजलां और भूत गा रहे थे ऐसी भयानक रात थे या मौस्या के रात रहे हो गे भूत गाते थे जैसे भावरा गाते हैं, इतना हाको डाको जो भी उत्र लगता था मुझता था, जीली मुख मूंदी, तो वहाँ पार राधारा नी चली है स्री किष्ण से मिलने के लिए, अकेले में सखी भी कोई नहीं लिया, बासरी की आवाज सुनकर के चल दे, जीली मुख मूंद करके, इसकार्त है कि अपने पायर से हाथ से धमक देती हैं, तो वह उतना बंद हो जाती है, जीली जब बलती है, तो हाथ का घ्लने से और पायर की धमक देने से बंदता है, जीली मुख मूंदी, तहां बीच्छी गंदी, और बीच्छी पर पय रखते हुए ज बिश्व ब्यालनी को रूंदिकाई मिलाननी के पूंजवर। और सांपों को ऐसे कुचलते जा रही हैं, जैसे लग रहा है कि वे कमल के नाल पर चल रही है। सांप कितने उलज रहे हैं पैरों से लेकन चलती जा रही है। जाई बिश्वान की कनहाई के सनेह बस आई उठी ऐसे में अकेली केली कुंजलाओं। बिश्वान की पुत्रे जाई जाई बिश्वान की कनहाई के सनेह बस कृष्ण के सनेह बस आई उठी ऐसे में अकेली केली कुंजलाओं। इसे में अफकेले बरसाने से चलिए और जहां कृष्णा है महां पहुंचे ये प्रेम है गोपीजनों का घटा घहरती भीजु चटा छहरती आधी घटा घहरती भीजु चटा छहरती आधी घटा घहा रति बिजुचता छहा रति आधि दिराता हा रति को टि